अभी दो विश्मे सर्फ टिप हमें याद आ रही ही मुझे, एक तो है पपीते के पत्ते का जूश, मतलब की दोनों ही तरह से ताकतवर है, यदि रक्तकण कम हो रहे हैं, तो भी बढ़ा है, घट रहे हैं तो संतुलिन करना है, सफेद रक्तकणों का संतुलिन करने में पपीत विश्मो प्रशिद्दै सब को मालूमात का दुनिया जानती है, कि पपीते के पत्ते से हमारा जो रक्तके खण है, उनका संतुलिन होता है, छोटे-छोटे-चीकी-चीकी पत्ते लेकर के एका चंबच खाने से स्वस्ट और अस्वस्ट वेक्तियों को दोनों को फाइदा हो दूसरा प्रियोग जो है, अभी आईरेन की बहुत ज़रुकता है, सब करते हैं, बी-कॉंप्लेक्स और आईरेन, अमिन पाउर पढ़ाईए, तो अमिन पाउर के लिए पालग से भढ़िया क्या हो सकता है, पालग और जीरा, जीरे की फाकिलो, साथ दिन में आपका करसा भी और चाइना थर्टी का प्रियोग साथ में रखी है, तो आपके आईरेन तुरन पर जाएंगे, चाइना थर्टी अंदर चमतका, क्या है चाइना के अंदर, कि यर्दी आपके सरी में उतर का सब निकल गया, अकम जोरी भी आगी है, तो उसको आपकी सरी कवरी देगा, अशिन बेचनिक हतम करतेगा, आर्षिन बुखार उताने में ताकता है, आशिरी बहुत काम करते हैं, पर चाइना चाइना है, इसलिए हो अमियोपेद क्या करते हैं, चाइना और आईर्शनी का अदल बदल के प्रियोग भी करते हैं, दवाया तो बहुत अमित्रों, पर में इतना ही जो काफी है ये समझ्या जो है अच्छा ठ्षमा करें कान के बारे में मुझे बहुत बढ़िया लगते हैं जो लोग घर में हैं अभी वो लोग अपनी मरम थेरापी सिखें मैं आपको कुछ पॉइंट बताता हूं कि मरम थेरापी कौन कोंसे पॉइंट है जो आप बन कर सकते हैं कान के पीछे का ये भाग है उसकी हंडी है उसको दबा के रखना है और उसको पॉइंट करना है सामने का एक पोशन है उसको दबाना है ये ये और दबा के रखना है कान में अमुली डालना है और नाक बन करके रखना है और ये प्रियोग जरूरी है ऐसा गले वाला, सिर्क एक थोड़े पॉइंट भी जरूरी है, आप कोई नारियल का तिल या सरसो का तिल लगा के, जहसे आपको शूट होता, बदाम का तिल बदाम का लगा के फ्योग कर सकते हैं, हाथ की हा तिलों के पॉइंट बहुत जरूरी है, आप समझें कान में हाथ का क्या मायत है, यह है, एक यह पॉइंट है, एक यह है, एक यह पॉइंट है, यह बहुत जोड़दार है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, हम लोग कभी तो क्या अगर हिंदू को कहते हैं, तो कहते हैं बई, ओम नमश्वाय तक दबा के रखो, ओम नमश्वाय तक दबा के रखो, मुसल्म हिंद को भी काम करती है, भुसलमान को भी काम करती है, और सब को काम करती है, कल ही मेरे पास में दो जिन से पाकिस्तान से एक फोन आ रहा है, कि सार मेरी छोटी सी बच्ची है, और फोन मैंने का बिटा मुझे क्यों फोन कर रही हो, तंग मत करो भी सब कुछ बंद, कि मेरी सुन पण लिख से एप मदत करेंगे तो तकलीफ बढ़ेगे यहाल कुछुट। झाल झाल